अजय देवकन की हालिया सिंगम अगें साल के सबसे बड़ी और सबसे प्रतिक्षित फिल्मों में से एक है एक नवंबर को सिनमा घरों में रिलीज होने के साथ ही इस फिल्म ने अजय देवकन के फैंस को एक बहतरीन और धमाकिदार दिवाली का तोफात दिया है यह रोहित शेटी की कॉप यूनिवर्स की पाँचवी फिल्म है फिल्म ने शांदार ओपनिंग की है और यह अजय देवकन की करियर की सबसे बड़ी ओपनर बन गई है जिसने सनी दियॉल की गदर टू के पहले दिन के कलेक्शन 40 करोड रुपे का रिकॉर्ड भी तोड़ दिया है आए जानते हैं सिंगहम अगेन ने दूसरे दिन कितना कलेक्शन किया सिंगहम अगेन रामायन से प्रेरित है 2014 में आई सिंगहम रिटरंस के एक दशक बाद अजय दिवकन ने इस फिल्म से अपने एकोनिक किरदार भाजी रओ सिंगहम में वापसी की है फिल्म में अरजुन कपूर, अक्षे कुमार, टाइगर श्रॉफ, रनवीर सिंग, दिपिका पादुकोन, जैकी श्रॉफ, करीना कपूर खान भी महतवपूर भूमिका निभाई है इसके अलावा सल्मान खान का चिलबुल पांडे के किरदार में चैमियो दर्शकों के लिए एक और आकरशन बना पहले दिन फिल्म को दर्शकों से शांदार रस्पॉंस मिला दिल्चस बात ये है कि इस कॉप एक्शन फिल्म की रिलीज के पहले दिन कार्थिकारिन की भूल भूले या तीन से मुकाबला हुआ लेकिन अजे देवगन बॉक्स ओफिस पर सिंगहम साबित हुए और फिल्म ने 43.50 करोड रुपे की शांदार कमाई के साथ शुरुआत की फिल्म के दूसरे दिन के कलेक्शन के शुरुआती आकड़े भी सामने आ गए है एक रिपोर्ट के अनुसार सिंगहम अगेन ने रिलीज के दूसरे दिन रात 9 बच कर 46 मिनट तक 37.70 करोड रुपे का कलेक्शन किया हाला कि ये आकड़े प्रारंबिक है और फाइनल डेटा भी आना पाकी है इसके साथ ही सिंगहम अगेन की दो दिनों की कुल कमाई अब तक 81.2 करोड रुपे हो गई है सिंगहम अगेन ने बॉक्स आफिस पर धूम मचा दी है 43.50 करोड रुपे की बहतरीन ओपेनिंग के बाद फिल्म दूसरे दिन भी टिकेट खिड़की पर शानदार प्रदर्शन कर रही है उमीद की जा रही है ये दूसरे दिन 45-50 करोड के बीच कमाई कर सकती है अगर ऐसा हुआ तो ये फिल्म दूसरे दिन 100 करोड का अकड़ा भी पार कर सकती है फिल्हाल सभी की नजरें बॉक्स आफिस पर टिकी हुई है अब ये देखना है कि क्या सिंगहम अगेन दो दिनों में शतक बना पाती है या नहीं